प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया होंगे, खुश होंगे। तो आज की वर्कशीट करेंगे बेटा पंद्रह जुलाई की वर्कशीट। ये गणित की वर्कशीट रहने वाली है कक्षा सिक्स की, वर्कशीट नंबर फोर। तो देखते हैं, देखिए सबसे पहले क्या दिया गया है, संख्याएं एक दो तीन चार पाँच छः और सात को गोलों में इस प्रकार रखें कि सभी सीधी रेखाओं का जोड़ एक जैसा हो। जैसे कि हमें ये दिया गया है, इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करके दिखाता हूँ बच्चों आपको। हाँ देखो, ये जो हमें दिया गया है ना बच्चों, ये इसमें गोले दिए गए हैं, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच छः और सात, इन संख्याओं को इन गोलों में इस प्रकार से रखना है कि मान लो हम इस तरह से जोड़ें तो मान लीजिए कुछ भी आया, मान लीजिए पंद्रह आ गया, ठीक है, इन तीनों संख्याओं का योग पंद्रह आ गया। तो इस प्रकार जोड़ें तो भी कितना आना चाहिए, पंद्रह आना चाहिए। इस प्रकार से जोड़ें तो भी कितना आना चाहिए बच्चों, पंद्रह आना चाहिए। यानी अपने पास दो ये सात संख्याएं दी गई हैं, एक से लेकर सात तक, इनको इन गोलों में इस प्रकार से भरना है, इन इस प्रकार से भरना है कि जो सीधी रेखाओं का योग होगा वो सबका बराबर आएगा। ठीक है बच्चों, तो इसको कैसे करेंगे, तो इसको हम करके देखेंगे, रखेंगे पहले, उसके बाद में हमारा आंसर आएगा। मान लीजिए यहाँ सबसे पहले हम रख लेते हैं वन, ठीक है, जो बीच का गोला है यहाँ हमने रख लिया वन, ठीक है। फिर हम शुरुआत करते हैं यहाँ से, ठीक है, यहाँ हमने रखा दो, यहाँ रखा हमने तीन, यहाँ रख दिया हमने चार, ठीक है, फिर यहाँ रख दिया हमने पाँच, यहाँ रख दिया छः और यहाँ रख दिया बच्चों सात। अब क्या दिया गया है कि सभी सीधी रेखाओं का योग जो जोड़ है वो एक जैसा होना चाहिए। अब देखिए पहले इसका जोड़ करें, इसका जोड़ करेंगे तो क्या आएगा, पाँच और एक छः, छः और चार दस आ गया। इसी प्रकार अब इसका करेंगे तो मान लीजिए ऊपर ऐसे करें तो क्या आएगा, सात और एक आठ, आठ और दो दस, तो ये भी बच्चों दस आ गया। इसी प्रकार इसका करेंगे तो छः और एक सात, सात और तीन दस, तो इसका बच्चों दस आ गया। तो मतलब ये क्या है, अपना सही उत्तर हो जाएगा। अपना को जो नंबर दिए गए थे ना, एक दो तीन चार पाँच छः और सात, इनको हमें कैसे लिखना था, इस प्रकार से लिखना था कि किसी भी लाइन का अगर योग करें, इसका करें, इसका करें, इसका करें तो आएगा बच्चों दस। तो ये वाले गोले में पाँच, इसमें छः, इसमें सात, इसमें बीच वाले में एक, इसमें दो, इसमें तीन और इसमें बच्चों चार रखेंगे तो सभी जो लाइन है, रेखाओं का जोड़ है वो कितना आएगा, दस आएगा। ठीक है बच्चों, ध्यान से देखना, अपनी कॉपी में अच्छे से प्रैक्टिस करना। आगे क्वेश्चन करते हैं। अगली एक्टिविटी है बच्चों, आओ गुब्बारों से खेलें। ठीक है, तो इसमें क्या दिया गया है देखते हैं। नीचे दिए गए चार प्रश्नों के उत्तर में किसी एक गुब्बारे में वह संख्या शामिल होगी तो वह गुब्बारा उड़ जाएगा। यानी मतलब नीचे दिया गया है तो अगर वह संख्या शामिल है तो वो गुब्बारा बच्चों उड़ जाएगा। ठीक है, ठीक है, देखते हैं। पहला है संख्या नौ के गुणज वाले गुब्बारे। तो बच्चों संख्या नौ के गुणज का क्या मतलब है, जिस संख्या में संख्या नौ का भाग जाए, या फिर हम ये समझ सकते हैं कि जो नौ का पहाड़ा होता है उसमें जो संख्याएं आएंगी वो होंगी नौ की गुणज। तो देखते हैं यहाँ पर एक बार पहाड़ा लिख लेते हैं ऊपर, नौ, नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह, नौ तीय सत्ताईस, नौ चौक छत्तीस, नौ पंजे पैंतालीस, नौ छिके चौवन, नौ सात तिरसठ। ठीक है, नौ अठी बहत्तर, नौ अठे बहत्तर, नौ निम इक्यासी और नौ ढाई नब्बे। इतनी ही संख्याएं हैं, ये लिख लेते हैं बच्चों। और इससे आगे भी अगर करने की जरूरत पड़ी तो नौ को नौ ढाई कितना होता है नब्बे, और नौ को ग्यारह से करेंगे तो क्या हो जाएगा निन्यानवे। ठीक है, एक बार इतनी संख्याएं लिखी, ये सभी क्या है नौ के गुणज हैं। तो अब दिया गया है कि जो संख्या नौ की गुणज होगी, यानी जिस गुब्बारे के ऊपर नौ का गुणज लिखा होगा वो गुब्बारा बच्चों उड़ जाएगा। तो देखते हैं, अठारह नौ का गुणज है तो ये उड़ जाएगा, तो हम एक बार इसको काट देते हैं, यानी ये उड़ गया। ठीक है बच्चों, ये उड़ गया। फिर देखते हैं और कौन सा है, ये देखिए चौवन भी है, तो चौवन नौ का गुणज है ना, देखिए यहाँ पे दिया गया है, तो ये भी उड़ जाएगा, हमने इसको भी काट दिया। फिर क्या है, तिरसठ भी है बच्चों, तो तिरसठ भी उड़ जाएगा गुब्बारा, तो हम मान लो इसको भी काट देते हैं। ठीक है, फिर और क्या बचता है, देखो पैंतालीस भी है बच्चों यहाँ पे नौ का गुणज, तो पैंतालीस को भी हम उड़ा देते हैं, गुब्बारा ये उड़ जाएगा। इधर निन्यानवे है, ये भी नौ का गुणज है, तो इसको भी हम काट देते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये कुछ नौ के गुणज थे और हमें नौ के गुणज नहीं दिख रहे। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं।
वर्ग संख्या के गुब्बारे, वर्ग संख्या के गुब्बारों का क्या मतलब है बच्चों? जिसका वर्गमूल कर सके या ऐसी संख्या दी गई हो जिसका, जैसे मान लीजिए अपने पास सबसे पहले कोई मान लीजिए चार दी गई है तो चार को हम कैसे लिख सकते हैं? दो गुणा दो, ठीक है। तो ये संख्या है, इसका वर्ग है। तो ऐसी ही संख्या अगर किसी गुब्बारे पर लिखी है तो वो गुब्बारा भी उड़ जाएगा। तो देखते हैं, तो दो का वर्ग चार होता है, तो ये भी वर्ग संख्या का गुब्बारा है, तो ये उड़ जाएगा, ठीक है। और देखें छब्बीस चौंसठ कितने का होता है? आठ गुणा आठ इक्वल टू चौंसठ होता है, तो ये भी वर्ग संख्या का है, तो ये भी उड़ जाएगा। इसी प्रकार बच्चों पच्चीस भी पाँच गुणा पाँच कितना होता है? पच्चीस, पाँच का वर्ग होता है ना पच्चीस, तो ये भी उड़ जाएगा। इसी प्रकार सोलह कितने का होता है बच्चों? चार का वर्ग होता है, चार गुणा चार बराबर सोलह, तो ये भी उड़ जाएगा, ठीक है बच्चों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है अभाज्य संख्या वाले गुब्बारे। तो बच्चों अभाज्य संख्याएं कौन सी होती हैं? जिस संख्या में खुद का भाग जाए और सिर्फ एक का भाग जाए वो होती है अभाज्य संख्या, ठीक है। तो ऐसे गुब्बारे अब हमें उड़ाने हैं, ठीक है। तो अभाज्य संख्या देखनी है, अभाज्य संख्या वाले गुब्बारे देखने हैं। देखते हैं तेरह क्या है? अभाज्य संख्या है, तो ये उड़ जाएगा। तीन क्या है? अभाज्य संख्या है, क्योंकि तीन में या तो खुद का जाता है या एक का जाता है, तो ये भी बच्चों अभाज्य संख्या, ये भी उड़ जाएगा। इसी प्रकार सात है, ये भी अभाज्य संख्या है, और सत्रह भी क्या है बच्चों? अभाज्य संख्या है, तो ये सभी गुब्बारे उड़ जाएंगे। अब पूछ रखा है कौन सा गुब्बारा बचा है, तो देखते हैं बच्चों सभी ये जो काट रखे हैं अपने सभी गुब्बारे उड़ गए, अपने पास बचा है जिसके ऊपर छब्बीस नंबर लिखा है वो गुब्बारा बचा है, तो आंसर आ जाएगा छब्बीस नंबर का गुब्बारा। तो ये, ये बच्चों अपना आज की जो वर्कशीट है इसके सॉल्यूशन थे। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे लगे होंगे, और बच्चों कहीं पे भी समझ में ना आए तो वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं। बच्चों मिलेंगे इसी प्रकार की अगली वीडियो में अगली वर्कशीट के साथ। तब तक बच्चों खुश रहिए, सुरक्षित रहिए, कोरोना के जो प्रिकॉशंस हैं वो लेते रहिए, मास्क लगा के रखिए, हाथों को बार-बार धोते रहिए। मिलते हैं बच्चों अगली वीडियो में, तब तक खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।